Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम करने जा रहे हैं you vs them reading. Next 48 hours में आप लोगों के कनेक्शन में क्या पॉसिबिलिटी है, क्या हो सकता है, ये हम जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, ये रीडिंग सब लोगों के लिए ओपन है और ये एक Timeless Reading है। जब भी आप इस वीडियो को देखेंगे ये आपके उस वक्त का मैसेज होगा उसके next 48 hours के लिए। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। इस रीडिंग के आखिर में लेटर्स और नंबर्स भी होंगे, येस और नो सेशन भी होगा, सॉन्ग्स भी होंगे। सो लेट्स स्टार्ट। आपके कनेक्शन की करंट एनर्जी या यूँ कह लीजिए ओवरऑल एनर्जी क्या है, ये हम देखेंगे। So let's start. First we have tough love. So definitely, uh, आपके पर्सन शायद आपको बहुत टफ टाइम दे रहे हैं या आपने उन्हें बहुत टफ टाइम दिया है, बट किसी ने किसी को अगर टफ टाइम नहीं भी दिया है, ये बड़ा टफ लव है। बहुत ऑब्स्टिकल्स हैं, बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं इस कनेक्शन में। नो कॉन्टैक्ट, सो मे बी आप में से कुछ लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं। आपका कॉन्टैक्ट आपके पर्सन से या तो बहुत कम है या फिर है ही नहीं इस प्रेजेंट टाइम में। So we have healing, but आप, अ, इस वक्त हील करने की कोशिश कर रहे हैं, मे बी आप, अ, बिल्कुल मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ये मैसेज भी आ रहा है। And then we have long distance. कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, बट अगर लॉन्ग डिस्टेंस नहीं भी है तो आप दोनों के दरमियान एक इमोशनल डिस्टेंस पैदा हो गया है। आपको लगता है कि अब आप लोग कनेक्टेड नहीं हैं, आप में भी उनकी एनर्जी भी फील नहीं कर पा रहे हैं आजकल। इंटीमेसी, सो मे बी आपके पर्सन को फियर है इंटीमेसी का, डीपर कनेक्शन का। Um, yes, मे बी आप लोग क्रेव कर रहे हैं इंटीमेसी, आप उनसे मिलना चाहते हैं, उनकी एनर्जी दोबारा से फील करना चाहते हैं। सो आप लोग बहुत ज़्यादा सैड हैं और यहाँ पर हीलिंग होगी, हीलिंग की पॉसिबिलिटी है। And then we have on and off. So शायद नो कॉन्टैक्ट है कुछ लोगों का, ऑन एंड ऑफ कनेक्शन है, कभी बात होती है कभी नहीं होती है, ऑन एंड ऑफ है बहुत ज़्यादा कनेक्शन आप लोगों का। सो ओवरऑल एनर्जी ये आई है आप लोगों के लिए। अब हम स्टार्ट करते हैं आज की ये रीडिंग। सो डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, जिन लोगों ने अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है आप लोग मुझे वहाँ पर फॉलो कर लीजिए। आ, मेरी पूरी कोशिश है कि जब वहाँ पर मेरे टेन के फॉलोअर्स हो जाएंगे मैं लाइव आया करूँगी, आप लोगों के क्वेश्चन एंड आंसर्स वहाँ पर लाइव हुआ करेंगे। सो आप लोग मुझे वहाँ पर ज़रूर फॉलो कीजिए जिन लोगों ने ऑलरेडी किया हुआ है। Thank you so much आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। अगेन आप लोगों ने मुझे यहाँ यूट्यूब पर भी बहुत सपोर्ट दी है और आप लोग इंस्टाग्राम पर भी दे रहे हैं। जिनका इंस्टाग्राम अकाउंट नहीं है कोई बात नहीं, आप लोगों के दिल में मेरे लिए फिर भी उतना ही ज़्यादा प्यार है। आप लोगों की यहाँ पर भी सपोर्ट मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। बट अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों की Personal Readings हों, सो मैं लाइव करूँगी इंस्टाग्राम पर, और जब मैंने फेस रिवील करना है तो भी मैं इंस्टाग्राम पर ही आऊँगी यहाँ पर हंड्रेड के होने के बाद। सो आप लोग मुझे जल्दी से इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। सो लेट्स स्टार्ट। ऊपर वाले सिक्स कार्ड्स आपकी एनर्जी के लिए होंगे next 48 hours के लिए, और नीचे वाले सिक्स कार्ड्स आपके पर्सन की एनर्जी के लिए होंगे next 48 hours के लिए। फीलिंग्स हो सकती हैं, प्रेजेंट सिचुएशन भी इसमें आपकी आ सकती है। So bottom of the deck we have seven of pentacles. So I feel कि आप लोगों ने जितना इन्वेस्ट करना था इस कनेक्शन में आपने कर लिया, आपने जितनी एफर्ट करनी थी आपने कर ली है। uh, आप में से कुछ लोग शायद फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, आपको गुस्सा भी आ रहा है। कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि हमने क्यों की इतनी एफर्ट, अगर हमने कहीं पर भी नहीं जाना था, इस कनेक्शन ने कहीं पर भी नहीं जाना था तो क्यों की इतनी एफर्ट, उसका रिवॉर्ड क्यों नहीं मिल रहा, उसका आउटकम नज़र क्यों नहीं आ रहा, रिजल्ट्स नज़र क्यों नहीं आ रहे। इस वजह से थोड़ी सी सैडनेस भी है, परेशानी भी है। आ, आप लोगों ने बहुत कोशिश की फ़िक्स करने की इस कनेक्शन को, कुछ फ़िक्स करना चाह रहे थे आप इसमें और वो नहीं हो पाया आपकी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स के बाद भी। सो अगर ऐसी सिचुएशन है तो आपसे ये कहा जा रहा है कि स्टॉप राइट नाउ, अब आपने कुछ नहीं करना, जितना आपने करना था आपने कर लिया, अब आपने ख़ुद को हील करना है। आप अपने आप को ग्राउंडेड करें, अपने अपना सेंटर ढूंढें, अपने आप को बैलेंस करें, सारा फोकस अपने ऊपर शिफ्ट करें। सबसे पहला मैसेज आपके लिए ये आ रहा है। And with this card I also feel कि आपके पर्सन भी ये सोच रहे हैं कि उन्हें इन्वेस्ट करना चाहिए था। वो ये फील करते हैं कहीं ना कहीं कि उन्होंने भी इन्वेस्ट किया है, उनकी एनर्जी भी इन्वेस्टेड है इस कनेक्शन में और आगे भी वो करना चाहते हैं। बट एक ओवरऑल जो एनर्जी आई है वो ये है कि कोई बहुत ज़्यादा सैड है कि हम कहीं पर भी नहीं गए, कोई रिवॉर्ड ही नहीं मिला, क्यों की इतनी एफर्ट। सो, अपने आप को कोसना बंद कर दीजिए, आपकी कोई गलती नहीं है। समटाइम्स कुछ चीज़ें हमें सिखाती हैं। अब आपने बहुत ज़्यादा एफर्ट की रिवॉर्ड नहीं मिला, बट आप सीख गए कि आइंदा आपने ऐसा नहीं करना है। So this is the thing. So let's start with your energy. First we have two of pentacles, king of cups. मैं रिवर्सल्स नहीं पढ़ती, आप लोगों को पता है। थ्री ऑफ कप्स। बहुत से लोग कहते हैं रिवर्सल्स आप नहीं पढ़ती, उनका डिफरेंट मीनिंग होता है। ये कार्ड रीडर की इंटुइशन पर डिपेंड करता है कि वो रिवर्सल्स पढ़े या ना पढ़े। सो मैं नहीं पढ़ती हूँ। Ten of pentacles, ace of swords, three of pentacles. Okay, interesting energy. आपके पर्सन के भी कार्ड्स देख लेते हैं, फिर हम डिस्कशन करेंगे। The high priestess, three of wands, the sun. Very interesting cards, कुछ और ही एनर्जी बता रहे हैं। So temperance, the chariot, the hierophant. Okay, so यहाँ पर स्टार साइंस जो बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हैं, टॉरस, सैजिटेरियस, लियो, कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लीजिए, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ये स्टार साइंस हैं। लीब्रा भी आप ऐड कर लीजिए, एक्वेरियस भी। ये स्ट्रांगली हैं, वैसे तो सारे स्टार साइंस हैं, बट जो स्ट्रांगली थे मैंने वो भी आपको बता दिए। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि स्टार साइंस की वजह से परेशान ना हुआ करें, एनर्जी पर आपने फोकस करना है अगर एनर्जी आपसे मैच होती है। सो आप लोगों की एनर्जी क्या है? I feel कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा वेट किया है, बहुत ज़्यादा वेटिंग की एनर्जी है। एक साइकिल है जिसमें आप कॉन्स्टेंटली uh, चल रहे हैं, एक साइकिल है जो टूट नहीं रहा है, और वो ये साइकिल है ऑन एंड ऑफ का। बात हो रही है फिर ख़त्म हो गई है, फिर हो रही है, फिर आप मिले हैं, फिर एक डिस्टेंस आ गया है बीच में, फिर आप मिले हैं और कनेक्टेड फील किया और फिर डिस्टेंस आ गया और ऐसा लगा कि कभी आप साथ थे ही नहीं, बहुत दूर हैं आप लोग। सो ये एक साइकिल है जो कॉन्स्टेंटली आप लोगों के दरमियान चल रहा है और इस साइकिल को आप ब्रेक करना चाहते हैं, आप आर होना चाहते हैं या पार होना चाहते हैं। सो क्लोजर नहीं है, क्लैरिटी नहीं है इस वक्त, लेकिन आपके दिल में अभी भी उनके लिए बहुत ज़्यादा प्यार है, बहुत ज़्यादा जेन्युइन लव है। I feel आप अपने पर्सन से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आप उनके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं, आपका फोकस फैमिली है, टेन ऑफ पेंटिकल्स है, एंड I feel कि आप बहुत ज़्यादा पोटेंशियल देख रहे हैं, आपके पर्सन भी देखते हैं। आ, आपको क्लैरिटी चाहिए, आपको कम्युनिकेशन चाहिए, आपको जेन्युइन लव चाहिए। I also feel कि आपको इस कनेक्शन से और कुछ नहीं चाहिए सिवाय प्यार के, सिवाय लॉयल्टी के, सिंसेरिटी के। और शायद आप लोग इसलिए भी बहुत ज़्यादा सैड और डाउन होते हैं क्योंकि वो चीज़ आपको नहीं मिल रही है और आप लोग ये सोचते हैं कि आपने तो कुछ मांगा ही नहीं, राइट?
और आपके पर्सन आपको वो टाइम, वो डिवोशन, वो अटेंशन, वो सब नहीं दे पा रहे हैं, हालांकि आपने कुछ नहीं मांगा था सिवाय प्यार के और लॉयल्टी के। सो ये थोड़ी सी एक यहाँ पर एक सैड एनर्जी मुझे फील हो रही है। आप लोग बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहे हैं उस टाइम पर जो उन, जो उनके साथ आपने स्पेंड किया है। मुझे next 48 hours में आप बहुत लविंग एनर्जी में नज़र आ रहे हैं। आप बहुत ज़्यादा इस प्यार पर, इस फीलिंग पर सरेंडर कर चुके हैं। I feel के I don't know, बड़ी मिक्स सी एनर्जी है। कभी आपका वॉक अवे करने का दिल करता है, फिर आप रिफ्लेक्ट करते हैं, फिर सोचते हैं आप गुड टाइम्स के बारे में जो आपने अच्छी मेमोरीज उनके साथ बनाई, फिर आप रुक जाते हैं, फिर आपका, आपके दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि नो, मुझे रुकना है, मुझे फेस करना है, मुझे आगे बढ़ना है, क्योंकि बहुत पोटेंशियल है, ये ड्रीम कम ट्रू है, इसको मैंने नहीं खोना है, ऐसी फीलिंग आती है। मे बी आपको लगा कि ये आपके लिए कोई मिरेकल था, ये कनेक्शन आपके लिए बहुत अमेजिंग था, डिफरेंट था, सिग्निफिकेंट था, ऐसा कोई कनेक्शन कभी नहीं हुआ, ऐसी फीलिंग कभी नहीं आई, और आपकी नज़र में ये एंड गेम है, यही वो फाइनल इंसान है जिसके साथ आप सेटल डाउन होना चाहते हैं। आप इसी फीलिंग में मुझे नज़र आ रहे हैं next 48 hours में। आप हर हाल में चाहते हैं कि ये कामयाब हो, इसमें आपको सक्सेस मिले, ये कनेक्शन आपका, अ, ग्रो करे, इसमें आपको हैप्पीनेस मिले, जॉय मिले। आप बहुत ज़्यादा इन हैं इस कनेक्शन में, आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आप रिकन्सिलिएशन चाहते हैं, आप सेलिब्रेशन चाहते हैं, आप कम्युनिकेशन चाहते हैं, आप सच बोलना चाहते हैं, आप सच सुनना भी चाहते हैं। आपकी यही एनर्जी है next 48 hours की। आप बहुत लविंग एनर्जी में हैं, बहुत जेनरस हैं आप। आप जितना मर्ज़ी कोशिश करते हैं मूव ऑन करने की, आपके दिल में फिर बहुत ज़्यादा प्यार आता है। आप, आप नफ़रत करने वाले इंसान नहीं हैं। I feel आज इन कलेक्टिव्स की हम रीडिंग कर रहे हैं, आपके दिल में नफ़रत नहीं आ रही है, आपको बस प्यार है, आप सिर्फ प्यार देना जानते हैं। और यही वो वजह है कि जिसकी वजह से <laughs> यही वो वजह है जिसकी वजह से लोग फ़ायदा भी उठाते हैं, लोग आपको इन रिटर्न, आ, आपका, आपके ऊपर इन्वेस्ट नहीं करते हैं, आपको अटेंशन नहीं देते, because आप बहुत ज़्यादा करते हैं। सो ये चीज़ आपने अपनी कंट्रोल करनी है। एंड I know कि ये वे-, बहुत नेचुरल है, it's very natural, आप जानबूझकर नहीं करते, आप हैं ही इतने प्योर, इतने generous when it comes to love. आप बहुत लविंग हैं, बहुत लविंग वाइब्स आ रही हैं और बहुत फैमिली ओरिएंटेड है। आपके लिए रिश्तों की बहुत ज़्यादा अहमियत है, आप रिश्तों की बहुत ज़्यादा कदर करते हैं। सो, आप जैसे लोग बहुत ज़्यादा रेयर होते हैं इस दुनिया में। सो, कोशिश करें कि आप अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करें, कोशिश करें कि इतना ज़्यादा प्यार, इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ना किया करें। सो, यही आपके लिए एक सजेशन आ रहा है स्पिरिट की तरफ से। वैसे तो आप next 48 hours में इसी एनर्जी में मुझे नज़र आ रहे हैं। I also feel कि next 48 hours में कम्युनिकेशन होगी, होगी आपकी। अब आपके पर्सन की एनर्जी की तरफ आ जाते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है।
I definitely see love. आपके पर्सन भी आपसे कमिट करना चाहते हैं, बट आपके पर्सन की एनर्जी आपकी एनर्जी से ज़रा डिफरेंट है। आपके पर्सन मुझे उतने ज़्यादा लविंग और जेनरस दिखाई नहीं दे रहे हैं, उनकी एनर्जी उतनी जेनरस नहीं है जितनी आपकी है, बिकॉज ये king of cups, ten of pentacles, ये दो बहुत ज़बरदस्त कार्ड्स हैं। Genuine love, the sun, the hierophant भी बहुत खूबसूरत कार्ड्स हैं। The sun card is one of the best card पूरे डेक में। आ, बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस फील करते हैं आपके पर्सन आपके साथ, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। अगेन लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कुछ लोगों का नज़र आ रहा है, कुछ लोगों का कल्चर डिफरेंट हो सकता है, लैंग्वेजेस डिफरेंट हो सकती हैं, बट आप लोगों के दरमियान काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस हैं जिनको आपके पर्सन बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं, आप नहीं कर रहे। सो वो एक ब्लॉकेज आपके पर्सन की तरफ से आ रहा है। आपको ये चीज़ें बॉदर नहीं करती हैं, चाहे जितने भी डिफरेंसेस हों, जितना भी डिस्टेंस हो, आप वही इंसान हैं, आपका, आपके प्यार में कभी कमी नहीं आती है अगर कोई डिफरेंस आप लोगों के दरमियान है भी। लेकिन आपके पर्सन को ये चीज़ें बॉदर करती हैं। आपके पर्सन बड़े मिस्टीरियस हैं, बहुत ज़्यादा ख़ामोश रहते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, इनके वर्ड्स बड़े कैलकुलेटेड होंगे, ये बड़े इंटेलिजेंट हैं, इनका दिमाग बहुत तेज़ चलता है, आ, थोड़े से मैनिपुलेटिंग भी हो सकते हैं, बट मैनिपुलेटिव भी नहीं कहूँगी ऐसी एनर्जी को मैं, ये कहूँगी कि बड़े स्मार्ट हैं आपके पर्सन, बड़े स्मार्ट हैं, आ, बड़े सोच समझ कर मूव करते हैं और बहुत ज़्यादा कैलकुलेट करके चलते हैं ज़िंदगी में। सो, वो नेचुरली ही ऐसे हैं, आप नेचुरली ही बहुत जेनरस हैं और वो नेचुरली ही बड़े कैलकुलेटेड हैं और वो बहुत ज़्यादा फूंक फूंक कर कदम रखते हैं। और इसके बहुत से रीजंस हो सकते हैं उनके पास्ट की वजह से, जो कुछ उन्होंने एक्सपीरियंस किया। सो, आपके पर्सन भी ये सोच रहे हैं कि उन्होंने आपको बहुत वेट करवाया है, वो ये जानते हैं कि उन्होंने आ, बहुत ज़्यादा टाइम लिया है, बहुत ज़्यादा टाइम हो रहा है, वो बैलेंस लेकर आना चाहते हैं, वो बहुत जल्दी आपकी तरफ आना चाहते हैं कमिटमेंट के साथ। वो आपसे कमिट करना चाहते हैं और बहुत जल्दी करना चाहते हैं, लेकिन फिर वो रुक जाते हैं। The chariot and the hierophant, बहुत जल्दी आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। आई ऑल्सो फील कि वो ये सोचते हैं कि अगर उनके बस में होता तो वो अभी आपसे कमिट कर लेते, बट अभी उनको लगता है कि शायद अभी नहीं है राइट टाइम, बिकॉज आपके पर्सन वेटिंग की एनर्जी में है, किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। आई ऑल्सो फील कि वो शायद आपके टेक्स्ट मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं या वो चाहते हैं कि आप इन्वेस्ट करते रहें। आई ऑल्सो फील कि उनको आदत हो गई है आपके इनिशिएट करने की, आपकी इन्वेस्टमेंट की, आ, आपके आगे बढ़ने की उन्हें आदत हो गई है और अभी भी वो इस इंतज़ार में है कि आप मूव करें और फिर वो जवाब दें। और इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं कि आप उन्हें अभी टेक्स्ट कर दें, नो, आपने अपनी इंट्यूशन से कनेक्ट करना है, जैसे आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करेगी वो आपने करना है। सो, यहाँ पर आपके पर्सन का एक एक थिंकिंग नज़र आ रही है उनकी एनर्जी में, वो ये सोच रहे हैं कि आप मूव करेंगे तो फिर वो जवाब देंगे। नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में भी उनकी यही एनर्जी है। वो चाहते हैं आपसे बहुत ज़्यादा कमिट करना फौरी तौर पर, जितनी जल्दी उनसे हो सके। उनका दिल भी करता है कि वो आपकी तरफ आएँ बहुत ज़्यादा, उन्हें फील होता है, उनका दिल करता है, लेकिन फिर वो रुक जाते हैं क्योंकि वो जो आदत उन्हें हुई हुई है आपके बार बार आगे आने की, वो उसी इंतज़ार में रहते हैं। एंड I feel कि आप उनकी ईगो को बहुत बूस्ट देते रहते हैं, आप हर हाल में उनका साथ देते रहते हैं, आप उनके नेगेटिव बिहेवियर्स को भी अक्सर बर्दाश्त कर लेते हैं। मुझे यहाँ पे वैसे टॉक्सिसिटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही, बट I don't know ये किसी के लिए मैसेज था। अगर आप किसी का नेगेटिव बिहेवियर बर्दाश्त कर रहे हैं तो आप रुक जाइए, आपके लिए ये मैसेज आ रहा है। आ, लेकिन उनके दिल में आपके लिए आ, प्यार है, वो आपके साथ बहुत अच्छा फील करते हैं, बहुत खुश होते हैं जब आपके साथ होते हैं। उन्हें पता है कि आप फैमिली मटेरियल हैं, आप एक बहुत लॉयल इंसान हैं। उन्हें ये भी आपके ऊपर बड़ा कॉन्फिडेंस है कि आप कहीं नहीं जाने वाले हैं। सो, एक छोटी सी ट्रिक मैं आपको बताऊंगी, ये मैनिपुलेट करने का तरीका बिल्कुल भी नहीं है, बट अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन लीजिएगा, क्योंकि I don't know मेरे जहन से बिल्कुल आ, उड़ गया है वो मैसेज जो मैं आपको अभी देने लगी थी। एनीवेज अभी आ जाएगा जहन में। सो, उन्हें बड़ा कॉन्फिडेंस है आपके ऊपर कि आप कहीं भी नहीं जाने वाले हैं, आप उनके साथ हैं, आप लॉयल हैं, आप उनसे हमेशा प्यार करते रहेंगे, तो जो भी वो करते रहें आप बर्दाश्त करते रहेंगे। सो, ऐसा आपने नहीं करना, आप रुक जाइए, आप उन्हें बताइए, एड्रेस कीजिए, हाईलाइट कीजिए जो चीज़ें उनमें गलत हैं, उनको बर्दाश्त मत कीजिए, क्योंकि फिर उन्हें लेवल अप होने का मौका नहीं मिलेगा अगर आप बर्दाश्त करते चले जाएंगे, राइट। सो ये मैसेज किसी के लिए हो सकता है। और जो मैं बात आपको कहने लगी थी वो बिल्कुल मेरे जहन से चली गई है, बट जैसे ही मेरे जहन में आएगी मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। वो एक ट्रिक थी, वो एक फैक्ट था, कुछ था जिस पर आप अगर अमल करें तो आपकी ये चेंज हो सकती है सिचुएशन थोड़ी सी। सो, वो आपके साथ अच्छा फील करते हैं, उन्हें बड़ा अच्छा महसूस होता है आपके साथ, वो आपसे प्यार भी करते हैं, आ, लेकिन वो जो आदत उन्हें हुई हुई है आपके बार बार आगे आने की, वो उसी में रहते हैं। सो, आप लोग थोड़ा सा ख़ुद को रोकने की कोशिश करें, थोड़ी सी हेल्दी बाउंड्रीज सेट करें, हर बिहेवियर उनका मत बर्दाश्त कीजिए। आपके लिए ख़ास तौर पर ये मैसेज आ रहा है। सो लेट्स सी कोई और एडिशनल मैसेजेस स्पिरिट की तरफ से आप लोगों के लिए, आपके पर्सन के हवाले से। Okay, so we have financial and material changes. So maybe आप लोगों के पर्सन इस वक्त फाइनेंशियली uh, काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, उनके फाइनेंसेस अभी बहुत अच्छे नहीं हैं।
इस बारे में शायद वो परेशान हैं। उनके फाइनेंसेस पर उनका फोकस है, उनकी जॉब पर, उनके करियर पर उनका फोकस है बहुत ज़्यादा इस वक्त। So we have solar plexus chakra जो कि सारा हमें बताता है कॉन्फिडेंस के बारे में। Then we have awareness, planning, patience and planning. So yes, आपके पर्सन बहुत पेशेंटली रहकर प्लान करते हैं हर चीज़। And then we have obstacles and challenges. तो डबल फाइव यहाँ पर आया है। डेफिनेटली आप लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा आप लोगों के कनेक्शन में ऑब्स्टिकल्स हैं, चैलेंजेस आप लोग फेस कर रहे हैं इस कनेक्शन में बहुत ज़्यादा। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा चैलेंजेस फेस कर रहे हैं अपनी मटेरियल लाइफ को लेकर, और वो बहुत ज़्यादा पेशेंट रहकर प्लान कर रहे हैं कि उन्होंने फ्यूचर में क्या करना है। आ, आपके पर्सन कॉन्फिडेंट बहुत ज़्यादा हैं, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अवेयर हैं इस कनेक्शन के बारे में, स्पिरिचुअलिटी के बारे में भी काफ़ी ज़्यादा आपके पर्सन को अवेयरनेस है। आई ऑल्सो फील आपके पर्सन को डीप डाउन पता है, उनकी हायर सेल्फ से वो काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड हैं इस वक्त, और वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं कि वो अपनी ज़िंदगी के जो भी मामलात हैं उनको ठीक कर लेंगे। वो वैसे भी एक बहुत कॉन्फिडेंट इंसान है, आई ऑल्सो फील, बिकॉज जैसे मैंने कहा बड़े कैलकुलेट करके बोलते हैं और हर चीज़ आ, बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं और बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस सॉरी कॉन्फिडेंस है उनके अंदर। सो, आपको लेकर वो प्लान करते हैं, सोचते हैं, वो सोचते हैं कि वो पेशेंट रहकर प्लान करेंगे कि उन्होंने क्या करना है। दिल उनका बहुत करता है कि वो बहुत तेज़ी से आपकी तरफ आएँ, they want to rush in, but वो रुक जाते हैं जैसे मैंने आपसे कहा, और फिर वो आ, आपके ऊपर छोड़ देते हैं हर डिसीजन को कि आप आएंगे, आप इनिशिएट करेंगे तो वो जवाब दे देंगे, कुछ इस तरह से। बट उनका फोकस इस वक्त उनके फाइनेंसेस पर है और वो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस से गुजर रहे हैं। मे बी वो अपनी जॉब चेंज करना चाह रहे हैं या अपनी फील्ड ही चेंज करना चाह रहे हैं, but financial and material changes का यहाँ पर जिक्र हुआ है, सो ये एक फैक्टर है। नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में क्या हो सकता है? आपके पर्सन uh, कोई मूव uh, करते हुए मुझे नज़र नहीं आ रहे, कोई एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में। आई फील कि आप लोग टेक्स्ट करेंगे, I don't know, I feel कि आप में से कोई करेगा टेक्स्ट। आप अपने पर्सन से बात करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, आपको जवाब भी मिलेगा, आपको रिस्पॉन्स उनका अच्छा ही मिलेगा, लेकिन आ, उनसे बात करने के बाद फिर से आपका दिल थोड़ा सा सैड हो जाएगा। आई ऑल्सो फील सो ये टोटली आपका डिसीजन है कि आपने उनसे बात करनी है या नहीं, बट आपको रिस्पॉन्ड वो ज़रूर करेंगे, मुझे ये नज़र आ रहा है। और मुझे आप एक्शन लेते हुए नज़र आ रहे हैं, आपके पर्सन एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। सो लेट्स सी, फिर भी हम और ज़्यादा क्लैरिफाई कर लेते हैं। स्पिरिट, क्या वो कोई एक्शन लेंगे? एक्शन, बहुत सारे कार्ड्स आ गए। क्या वो कोई एक्शन लेंगे नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में? फाइनल मैसेज, क्या वो कोई एक्शन लेंगे नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में?
सो, मेरे जहन में वो बात आ गई जो मैं भूल गई थी। वो ये था कि जब तक किसी के दिल में कोई फियर नहीं आप छोड़ेंगे थोड़ा सा जाने का, इसका ये मतलब होता है कि आप जाने के लिए हमेशा रेडी रहा करें। यानी अब आप में से कुछ लोग ये कहेंगे कि अगर हम रिलेशनशिप छोड़ने के लिए रेडी रहेंगे तो वो तो हमारी ज़िंदगी से चले जाएंगे, वो तो वापस कभी नहीं आएंगे। ऐसा कभी नहीं होता है। अगर आप कॉन्फिडेंट रहेंगे, सोलर प्लेक्स प्लेक्सस चाक्रा आप लोगों के लिए भी आया है, कॉन्फिडेंट रहें आप लोग। आप ये मत समझिएगा कि बस यही है अर्थ पर, बहुत से लोग हैं और आपको क्या पता कि आपकी इस खूबसूरत सी ज़िंदगी में और कितने लोगों से आप मिलेंगे, किसी से आपको इससे भी ज़्यादा प्यार हो जाए। सो एक फ़ियर उनके दिल में, एक डाउट ज़रूर छोड़ें। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि वो बहुत कॉन्फिडेंट हैं कि आप कहीं भी नहीं जाने वाले हैं और आप हमेशा उनसे प्यार करते रहेंगे, चाहे वो जैसा भी बिहेवियर आपके साथ रखें। सो हमेशा जाने के लिए रेडी रहा करें। उनको ये साइन ज़रूर दिया करें कि आप ओके हैं उनके बिना, आप ठीक रहेंगे, आप जा सकते हैं कभी भी। सो, जब ये फियर उनके जहन में होगा कि आप कभी भी जा सकते हैं तो वो एफर्ट करेंगे। सो, ये वो एक छोटा सा फैक्ट था जो मैं चाह रही थी कि मैं आपके साथ शेयर करूं। सो, अगर वो कोई नेगेटिव बिहेवियर कुछ इस तरह से करते हैं तो आपने उन्हें शो करना है कि आप बर्दाश्त नहीं करेंगे, आपकी हेल्दी बाउंड्रीज़ हैं और आप चले जाएंगे अगर वो सही से बिहेव नहीं करेंगे, आपको सही से ट्रीट नहीं करेंगे, ताकि उनको पता हो, जितने वो कॉन्फिडेंट हैं वो इस बात पर कॉन्फिडेंस उनका ख़त्म कीजिए कि आप हमेशा उनके हर बिहेवियर को बर्दाश्त करेंगे और साथ रहेंगे। सो यस, ये वो बात थी। और ये मत डरिए कि वो चले जाएंगे आपको छोड़कर, और अगर वो चले गए आपको छोड़कर तो इट मीन्स कि वो कभी आपके थे ही नहीं, क्योंकि जिसने रहना है उसने रहना है। एंड ट्रस्ट मी, आपको उसके लिए कोई एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी, आपको उसके लिए एंग्जायटी नहीं होगी, डिप्रेशन नहीं होगा, आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी, हर मुलाकात के बाद कन्फ्यूजन और सैडनेस और पेन नहीं होगी आपको। सो, अगर कोई जा रहा है तो उसको रास्ता दीजिए। मैं तो हमेशा यही कहती हूँ आप लोगों से। और जिसने रहना है वो रहेगा, आपको फियर नहीं होगा उसको लेकर। अगर आपके दिल में कोई फियर और डाउट आ रहा है, इट मीन्स कि कुछ कुछ गलत है, there is something wrong. So let's see कि next 48 hours में वो कोई एक्शन लेते हैं या नहीं। ओके, दो कार्ड्स हमारे पास आ गए हैं। So we have your dreams need a practical plan and a time for healing. Okay, तो यहाँ पर हीलिंग का कार्ड आया और यहाँ पर भी हीलिंग का कार्ड आ गया, और ये टेम्परेंस भी हीलिंग के बारे में बताता है, पेशेंस के बारे में बताता है। सो, आपके पर्सन को रिसेंटली कोई लॉस हुआ है, financial loss I must say, और वो उससे हील कर रहे हैं, रिकवर करना चाह रहे हैं, अपने फाइनेंसेस को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं।
आपको लेकर वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल उनकी अप्रोच नहीं है इस वक्त, एंड I feel कि वो अभी कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। आप मुझे उनसे कम्युनिकेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपको वो रिस्पॉन्ड भी करेंगे, बट ख़ुद से वो बहुत ज़्यादा आप पर इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा अटेंशन ख़ुद से वो नहीं दे रहे हैं, राइट? सो आप भी रुक जाइए अगर वो नहीं कर रहे हैं। आपके लिए ये मैसेज आ रहा है बिकॉज आपके पर्सन की ड्रीम्स तो हैं आपके साथ with this card I feel, लेकिन वो उसके ऊपर कोई प्रैक्टिकली एक्शन नहीं ले रहे हैं। अभी वो कोई एक्शन भी नहीं लेते हुए दिखाई दे रहे बिकॉज उनका फोकस उनकी हीलिंग पर है। जो कुछ उनकी ज़िंदगी में चल रहा है वो उसको हील करना चाह रहे हैं। एंड I feel के जब उनकी हीलिंग हो जाएगी, फिर रिकवरी हो जाएगी जब, तो फिर वो आपकी तरफ ज़रूर आएंगे, बट अभी वो प्रैक्टिकल होकर नहीं सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में। Yes, but they do love you. आप लोगों ने सैड नहीं होना, आ, उनके दिल में आपके लिए प्यार है, रिस्पेक्ट भी है, वो आपसे कमिट भी करना चाहते हैं, बट अभी उनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा है, मे बी आपको ऑलरेडी पता हो वो क्या चीज़ है आ, जिससे वो हील करना चाह रहे हैं। कोई प्रॉब्लम हुआ है, कुछ कुछ लॉस हुआ है, ये इमोशनल लॉस हो सकता है, मे बी किसी की डेथ हुई हो, मे बी उनके उनका कोई फाइनेंशियल लॉस हुआ हो, उनकी जॉब चली गई हो, वो जॉबलेस हो इस वक्त। सो वो हील करना चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी को, जो भी आ, उन्होंने खोया है उसे हील करना चाह रहे हैं, रिकवर करना चाह रहे हैं, और फिर फिर वो प्रैक्टिकली सोचेंगे इस कनेक्शन के बारे में। बट अभी वो इस कनेक्शन के बारे में प्रैक्टिकल होकर नहीं सोच रहे हैं। वो आपके बारे में सोचते ज़रूर हैं, फैंटेसाइज भी करते हैं, आपके साथ कमिटमेंट के बारे में भी सोचते हैं, बट उनके पास कोई प्रैक्टिकल प्लान नहीं है और वो बहुत ज़्यादा पेशेंट रहकर प्लान करके चलेंगे। एंड I feel कि इस वक्त वो प्लानिंग नहीं कर रहे हैं, इसलिए भी ये कार्ड आया। सो next 48 hours में आपके पर्सन कोई भी एक्शन लेते हुए दिखाई नहीं दे रहे, उनका दिल बहुत कर रहा है। I feel कि आप एक्शन लेंगे और वो आपको रिस्पॉन्ड ज़रूर करेंगे। सो, अब हम आपके लिए दो सॉन्ग्स देख लेते हैं, ये आप लोगों ने इस रीडिंग के बाद सुनने हैं। आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो सकता है इन सॉन्ग्स में। सो फर्स्ट वी हैव सवर जाएंगे, मेरे यारा तेरे गम अगर पाएंगे, हमें तेरी है कसम हम सवर जाएंगे। बहुत अच्छा सॉन्ग है ये। सो I feel कि वो शायद आपको नहीं बताते हैं उनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, आपको नहीं पता कि वो कितने सैड हैं, आपको नहीं पता होता कि उनकी फैमिली में क्या चल रहा है, उनकी किससे फ़ाइट हुई है, उनकी ज़िंदगी के क्या मामलात हैं, आपको नहीं पता होता है। आप उनसे कहते हैं कि मुझे बताया करें, मुझे अपने दुख बताएं, मुझसे शेयर करें, और वो शेयरिंग नहीं करते हैं बिकॉज़ बहुत सीक्रेटिव हैं आपके पर्सन, बड़े मिस्टीरियस हैं। शुरुआत में ही ये वाइब आई थी। सो, ये सॉन्ग भी उस बात को भी सेकंड कर रहा है किसी एक एक लिहाज से। ये लाल इश्क ये मलाल इश्क, सो ये बड़ा अच्छा सॉन्ग है, ये भी आप लोगों ने सुनना है। वेरी डीप सॉन्ग, बहुत अच्छा है। सो, ये दो सॉन्ग्स हैं आप लोगों के।
जो कि आपने सुनने हैं। अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अपने क्वेश्चन पर फोकस कीजिएगा और हम देखेंगे कि आपका आंसर येस है या नो है। Okay, so let's see, we have yes, yes, yes. So big yes, जो भी आपने क्वेश्चन किया आपका आंसर येस आया है। आई होप आपको खुशी मिली हो ये येस आंसर देखकर। सो, अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। आपका नेम इनिशियल आपके पर्सन का नेम इनिशियल हो सकता है, किसी का पूरा नाम भी बन सकता है, किसी का लाइफ पाथ नंबर, इस तरह से देख लीजिएगा आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं ये लेटर्स और numbers. Okay, so let's start. We have V N number five nine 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 G R V I E E again. Ravi, Ravi हो सकता है किसी का नाम, बट I know कि रवि की ये स्पेलिंग नहीं है, बट फिर भी बन गया। ए क्यू, सो ए भी आ गया हमारे पास, आर ए वी आई रवि, तब भी बन गया। सो एनीवेज एस ए ओ, आप इसको ज़ीरो भी कह सकते हैं। एच जेड वी, वी बहुत ज़्यादा आ रहा है आज की रीडिंग में। <clears throat> P Q L W, no Z, so maybe W भी किसी के लिए होगा significant. Q E A G L J, number five, number three, U two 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 seven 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 seven. Wow. So U T B number two Y X and C. So ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। आप वीडियो को यहाँ पर पॉज करके कोई वर्ड भी बना सकते हैं। और ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आप लोगों को पसंद आया आपने मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है, आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.